प्यारे प्यारे बच्चों, मैं हूँ नाना।
और मैं नानी।
हम आपके लिए लेकर आए हैं कहानियों की पोटली
कुछ सुनी कुछ अनसुनी।
और कुछ अजीबो गरीब मसालेदार मज़ेदार kahaniya.
और हाँ, हमारे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।
साथ ही बेल आइकन का बटन दबाना न भूलें। तो फिर करें शुरू। आज आपको हम सुनाएँगे एक किस्सा, एक मज़ेदार किस्सा। हमारे एक पड़ोसी हैं, अब नाम में क्या रखा है, नाम जाने दो, वो मान लेते हैं हम मिश्रा जी, वर्मा जी, शर्मा जी, तिवारी जी, उपाध्याय जी, सक्सेना जी, कोई मान लीजिए तिवारी जी। पहली बार हवाई जहाज़ से बाई एयर बाई प्लेन उनको जाना था बेंगलोर। बच्चे फैमिली उनकी बेंगलोर में ही थी, उन्होंने टिकट बना के भेज दिया। जब उन्होंने कहा कि हमें बेंगलोर जाना है बाई एयर और मैं पहली बार जा रहा हूँ, तो हमने कहा कि भाई जो पहले जा चुके हैं बाई एयर उनसे थोड़ी जानकारी ले लो तो ठीक रहेगा। तो उन्होंने कहा अरे क्या है इसमें यार, मैं तो चल जाऊँगा, कोई जानकारी नहीं चाहिए मुझे। उन्होंने कहा ठीक है भाई, जैसे आपकी मर्जी, आप जाइए, कोई बात नहीं। अब जिस दिन उनको जाना था, पहुँचे एयरपोर्ट, एंट्री पे गेट पर जैसे और लोग खड़े हुए थे वो भी खड़े हो गए और उन्हें पेपर दिखाया, इन्होंने भी पेपर दिखाया, अंदर चले गए। फिर उन्होंने देखा आगे वाला कहाँ जा रहा है, वो भी उसके पीछे पीछे काउंटर पे पहुँच गए। वहाँ जैसे दूसरे को मिला, इनको भी बोर्डिंग पास मिल गया। फिर जो इनके आगे वाला जा रहा था उसके पीछे पीछे चल दिए। सिक्योरिटी चेक, सिक्योरिटी चेक हो गया साहब। उसके बाद बोर्डिंग पास में लिखा था गेट नंबर, वहाँ जाकर वो भी कुर्सियों पे, चेयर्स पे जाके बैठ गए। अब बैठे बैठे जो ये बैठ गए, फिर कुछ लोग आ रहे हैं, बहुत सारे लोग वहाँ आ गए। बहुत देर हो गई थी बैठे बैठे, परेशान हो गए। जा कर के काउंटर पे गए, वहाँ पर जो गेट पे काउंटर था, उस लेडी से बोले कि भाई कितनी देर है, सभी सवारियाँ आ गए हो तो रवाना करो ना।
तो उस लेडी ने बोला कि सर ऐसे नहीं होता है, आपका जो टाइम है डिपार्चर टाइम उसी टाइम पर जाएगा, और वैसे भी आपकी एयर बस अभी नहीं आई है। बस क्या बोल रहे हो? अरे भाई मुझे एरोप्लेन से जाना है, बस से नहीं जाना। तो वो महिला लेडी थोड़ी हँसी बोली, अरे साहब ये एरोप्लेन का नाम है एयरबस। तिवारी जी बोले, भाई ये क्या तमाशा है, एरोप्लेन का नाम एयरबस, ऐसे तो बैलगाड़ी का नाम रोड बैलगाड़ी, ऐसे कैसे हो जाएगा? चलो ये सब ही है। बैठ गए। जब नंबर आया, जब एरोप्लेन आके वहाँ खड़ा हो गया, तब उनसे कहा कि आइए आपका प्लेन तैयार है। गेट से निकल के सामने देखा तो बस में बिठा रहे हैं। फिर नाराज हुए, अरे भाई ये क्या चक्कर है, अरे भाई मुझे एरोप्लेन से जाना है, आप लोग बस में बिठा रहे हो, ये क्या हो रहा है? साथ वाले ने कहा भाई साहब अभी तो आप बस में बैठिए, अपन एरोप्लेन तक जा रहे हैं, वहाँ एरोप्लेन में भी बैठेंगे। फिर ठीक है साहब, बस एरोप्लेन तक पहुंची, वहाँ उतर के एरोप्लेन में उनको बिठा दिया गया। एरोप्लेन में बिठा दिया, विंडो सीट मिली थी, आराम से देखते रहे बाहर, क्योंकि सवेरे जल्दी उठ गए थे, जाने की जल्दी थी, मन में उत्साह भी था। तो अब बैठे बैठे उनकी आंख लग गई, थोड़ी सी नींद आ गई उनको, और फिर एक झटके से नींद खुली, पास वाले का झटका लग गया था, वो ऐसे ऐसे करके तो नींद खुली तो देखा, विंडो पे से नीचे देखा, अरे लोग सही बोलते थे, एरोप्लेन से नीचे देखो तो लोग ऐसे दिखते हैं जैसे चींटियां हों। पास वाले ने बोला, भाई साहब ये चींटियां ही हैं, अभी एरोप्लेन उड़ा नहीं है, अभी नीचे ही है। ओ ऐसा है क्या? <laughs> तिवारी जी ऐसे बोल रहे। चलिए साहब, इसके बाद समय हो गया, एरोप्लेन का इंजन स्टार्ट हुआ, एरोप्लेन चलना शुरू हुआ, रनवे पे चलने लगा। फिर इनकी भौहें तन गई, ये क्या तमाशा है, एरोप्लेन ऐसे चल रहा है? भाई साहब बाई एयर जाना है, ये बाई रोड ले जाओगे क्या? एरोप्लेन को बाई रोड लेके जाओगे बेंगलोर तक? फिर पास वाले ने बोला, भाई साहब तसल्ली रखो, अभी उड़ेगा थोड़ी देर में। जब थोड़ी देर में एरोप्लेन ऐसे ऊपर गया, तब उनको तसल्ली हुई कि भाई अब तो मैं बाई एयर ही जा रहा हूँ।
अब एरोप्लेन चलता रहा चलता रहा, थोड़ा हवा का दबाव आपको मालूम है कम ज़्यादा हो जाता है। तो हवा के दबाव की वजह से, एयर प्रेशर की वजह से एरोप्लेन कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे। अब तिवारी जी घबराए। एयर होस्टेस निकल रही थी पास से, उसको बोला, मैडम देखिए आपका इंजन में गड़बड़ी लगती है, देखिए इंजन बीच में बंद हो गया तो मैं धक्का नहीं लगाऊंगा। एयर होस्टेस एयर होस्टेस को हंसी आ गई। सर सर ऐसे नहीं होता, बंद नहीं होगा, आपको सही सलामत पहुंचाएंगे। इसके बाद कोई सवा दो ढाई घंटे बाद अनाउंसमेंट हुआ कि बेंगलोर आ गया है, आप लोग पेटी यानी बेल्ट बांध लें। तो फिर ये क्या तमाशा है, ये दो घंटे में, सवा दो घंटे में, अरे कहीं बीच में ही तो नहीं उतार रहे हो भैया जी, भैया जी हमको। फिर पास वाले ने बोला, भाई साहब आप कोई ट्रेन से या उस बस से नहीं आ रहे हैं, एरोप्लेन से आ रहे हैं, बेंगलोर आ गया है, आप तैयार हो जाओ। खैर बेंगलोर आ गया, उतर के किसी तरह घर पहुँचे। तो आपने देखा किस तरह का सफ़र रहा तिवारी जी का बाई एयर पहली बार। अब आपने सुन तो लिया, लेकिन कुछ समझ में आया क्या आपको? आपने देखा कि तिवारी जी को जब सलाह दी गई कि भाई जानकारी ले लो, तो बोले नहीं नहीं क्या ज़रूरत है। तो याद रखिए, जब भी आप कोई नया काम कर रहे हैं, पहली बार कर रहे हैं, तो उसकी पूरी जानकारी, टोटल इन्फॉर्मेशन ज़रूर ले लें, ये बहुत ज़रूरी है। बहुत ज़्यादा आत्मविश्वास, ओवर कॉन्फिडेंस किसी भी काम में नहीं होना चाहिए, वरना क्या होगा, आप हंसी के पात्र बन जाते हैं, जैसे तिवारी जी बने। तो समझ गए ना आप लोग, नो ओवर कॉन्फिडेंस। कुछ नया काम कर रहे हैं तो उसकी जानकारी पहले से ही ले लेनी चाहिए। ओके।